Taxonomy and ecology of mealybug. Mealybug एक कॉमन पेस्ट है जो कि बहुत सारे प्लांट्स के ऊपर अटैक करता है। अगर हम मिलीबग की Taxonomy की बात करें तो mealybug belong to phylum Arthropoda, their class is Insecta, their order is Hemiptera. इसकी फैमिली की बात करें तो सूडोकॉक्सीडी इसकी फैमिली है और इसकी जो जीनस है फिनो फिनाकोकस और इसकी जो स्पीशीज है फिनाकोकस सोलेनेप्सिस। अब ये तकरीबन दुनिया के तमाम हिस्सों के अंदर मौजूद है, but it is native to USA. आमतौर पर ये मॉइस्ट और वार्म क्लाइमेट के अंदर रहना पसंद करते हैं। उसके अलावा इसकी बहुत सारी स्पीशीज़ हैं और उसमें से बहुत सारी स्पीशीज़ ऐसी हैं जो कि पेस्ट हैं और प्लांट्स के सैप को सक करते हैं, उनको नुकसान पहुंचाते हैं। उसके अलावा ये बहुत सारी डिजीजेस को स्प्रेड करने के लिए एज ए वेक्टर के तौर पर भी काम करते हैं। विहाड़ी के अंदर पाकिस्तान में 2005 के अंदर पहली दफ़ा इनको रिपोर्ट किया गया, लेकिन अब ये तकरीबन तमाम जो कॉटन ग्रोइंग एरियाज हैं पाकिस्तान के अंदर वहाँ पे ये पेस्ट मौजूद है। उसके अलावा ये जो क्रॉप की यील्ड है उसको बुरी तरीके से मुतासर करते हैं। मुल्तान के अंदर 2006 के अंदर इनको देखा गया, बहावलपुर के अंदर भी ये रिपोर्ट हुए, खानेवाल के अंदर, विहाड़ी के अंदर, एपिडेमिक की फॉर्म के अंदर, यानी पहली दफ़ा ये विहाड़ी के अंदर 2005 के अंदर रिपोर्ट हुए और 2006 के अंदर ये एपिडेमिक की फॉर्म के अंदर रिपोर्ट हुए। अब जो मिलीबग्स हैं ये सेक्सुअली डाइमॉर्फिक हैं, यानी इनके मेल और फीमेल देखने में डिफरेंट नजर आते हैं। इस वजह से शुरू शुरू के अंदर डिफरेंस की वजह से इन दोनों मेल और फीमेल्स को डिफरेंट स्पीशीज कंसीडर किया जाता रहा। फीमेल का जो साइज है ये 3 से 5 मिलीमीटर है। उसके अलावा their body is usually covered with waxy secretion. यहाँ पे इस तस्वीर के अंदर देखें तो जो इंसेक्ट है इसकी जो बॉडी है उसके ऊपर वैक्स है और ये काफी थिक वैक्स होती है, जिसकी वजह से इनके ऊपर अक्सर जो इंसेक्टिसाइड्स हैं उनका जो अटैक है या जो पेस्टिसाइड का असर है वो भी बहुत कम होता है। उसके अलावा they usually remain cluster around the terminal shoots. जो यंग शूट हैं या जो टर्मिनल शूट्स हैं वहां पे आमतौर पर ये इकट्ठे क्लस्टर्स की फॉर्म के अंदर मौजूद होते हैं। उसके अलावा they are wingless and do not move unless disturb. खासतौर पर जो फीमेल्स हैं इनके, जब तक इन्हें डिस्टर्ब ना किया जाए ये मूव नहीं करते क्योंकि इनके विंग्स नहीं होते। उसके अलावा Females are provided with nine segmented antenna. इनकी जो फीमेल है उसके ऊपर एक एंटीना है और ये जो एंटीना है इसके अंदर नाइन सेगमेंट्स मौजूद होते हैं। यहाँ पे अगर हम इस इंसेक्ट की बॉडी को देखें तो there are 18 pairs of very short lateral, ये लेटरल साइड्स के ऊपर फिलामेंट्स हैं जिनकी तादाद 18 पेयर्स हैं, and several slightly longer caudal filaments, यानी जो इसका कॉडल रीजन है वहां पे भी फिलामेंट्स मौजूद होते हैं लेकिन वो रिलेटिवली बड़े साइज के होते हैं। उसके अलावा जो फीमेल के एग्स हैं they are very small and laid under a white loose woolly wax. आमतौर पर इसके एब्डोमेन के नीचे एक लूज वैक्सी लेयर होती है, वहां पे ये एग ले करते हैं और एग का जो साइज है काफी छोटा होता है। एक जो फीमेल है ये 50 से लेकर 600 एग्स ले करती है। उसके अलावा विदन थ्री टू नाइन डेज जो एग्स हैं जब उनकी हैचिंग होती है तो उनसे क्रॉलर्स निकलते हैं। ये जो क्रॉलर्स हैं ये काफी एक्टिव होते हैं, मूव कर सकते हैं। उसके अलावा ये तेजी से मूव करके स्प्रेड हो जाते हैं और ऐसी जगह पे जाके सेटल हो जाते हैं जहां पे फूड हो, जहां पे पौधे के खास तौर पर वो पार्ट जो कि नरम हो, जहां से ये आसानी से सैप सक कर सकते हो। और उसके अलावा ये क्विकली अपनी बॉडी के ऊपर वैक्स बनाना शुरू कर देते हैं। अब अगर इनके मेल्स की बात करें तो males are smaller and have wings. जो फीमेल्स थे उसके विंग्स नहीं थे। और मेल और फीमेल को अगर हम कंपेयर करें तो इनका जो बॉडी स्ट्रक्चर है देखने में काफी डिफरेंट नजर आता है, इसी वजह से इनको डिफरेंट स्पीशीज कंसीडर किया जाता रहा। उसके अलावा जो मेल है इनकी बॉडी के अंदर कोई बहुत ज्यादा चेंज नहीं आता, कोई रेडिकल चेंज नहीं आता इनकी लाइफ के दौरान। उसके अलावा जो मिलीबग है इसके हम लाइफ साइकिल की बात करें तो इनके जो फीमेल्स हैं they feed on plant sap. जब ये प्लांट के सैप पे फीड करते हैं और साथ में हनी ड्यू प्रोड्यूस करते हैं तो हनी ड्यू प्रोड्यूस होने की वजह से ये ब्लैक सूटी मोल्ड को अट्रैक्ट करते हैं, यानी फंगस को अट्रैक्ट करते हैं, मोल्ड्स को अट्रैक्ट करते हैं। उससे क्या होता है, उससे जो पौधा है उसके अंदर जो फोटोसिंथेसिस करने की एबिलिटी कम हो जाती है और प्लांट की जो विगर है उसकी जो परफॉर्मेंस है काफी हद तक कम हो जाती है। उसके अलावा they attach themselves to the plant and secrete a powdery wax layer used for protection.
while they suck the plant juice. यानी एक तरफ तो ये पौधे से जूस को सक कर रहे होते हैं और साथ साथ वैक्सी जो स्क्रीशन है वो अपनी बॉडी के ऊपर लगा रहे होते हैं, जिसकी वजह से इनको प्रोटेक्शन मिलती है। प्रीडेटर्स से भी ये बचते हैं और अगर इंसेक्टिसाइड का स्प्रे किया जाए तो उसका असर भी इनके ऊपर नहीं होता। उसके अलावा अगर हम मेल्स की बात करें तो males on the other hand are short lived, they do not feed as a adult. जब ये अडल्ट हो जाते हैं तो ये बिल्कुल फीड नहीं करते और इनका काम सिर्फ क्या है, they only live to fertilize the females. अब अगर इनका हम लाइफ साइकिल देखें तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेप के अंदर जो फीमेल है उसने एग ले किए, जो हमने कहा कि 50 से 600 तक ये एग ले कर सकते हैं। उसके बाद उसमें से पहली जो स्टेज थी क्रॉलर आई, वो किसी जगह पे जाके अटैच हो गई। उसके बाद इसमें फर्स्ट निम्फल इंस्टार, उसके बाद सेकंड निम्फल इंस्टार, उसके बाद यहां से आगे दो पाथवे चले जाते हैं, एक पाथवे जो है मेल की तरफ और एक पाथवे फीमेल की तरफ जो है। तो जो अडल्ट फीमेल है और जो अडल्ट मेल है ये देखने में एक दूसरे से काफी डिफरेंट होते हैं। अगर हम गर्मियों के अंदर देखें तो इनकी तादाद बहुत ज्यादा बढ़ चुकी होती है और अक्सर मसलन पाकिस्तान के अंदर अगर हम पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर जाएं तो पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर गर्मियों के अंदर जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं उनके जो फर्श हैं उसके ऊपर बहुत ज़्यादा तादाद के अंदर वाइट किस किस्म के इंसेक्ट्स नज़र आते हैं जो कि मिलीबग्स हैं, क्योंकि उस सीज़न के अंदर इनका ब्रीडिंग सीज़न होता है। आमतौर पर इनके जो एग्स होते हैं वो पौधे के बिल्कुल बॉटम के ऊपर जो मट्टी है वहां पे होते हैं। वहां से जब इसकी पहली स्टेज निकलती है क्रॉलर तो वो तेजी से मूव करके पौधे के ऊपर वाले हिस्सों तक जाते हैं। तो पौधे को बचाने के लिए अक्सर एक प्लास्टिक की शीट जो पौधे का नीचे वाला हिस्सा होता है वहां पे लगाई जाती है और उसके ऊपर ग्रीसी मटेरियल लगाया जाता है ताकि जो इसकी स्टेज जिसने पौधे के ऊपर चढ़ना होता है उसको पौधे के ऊपर चढ़ने से रोका जा सके, ताकि जो पौधा है उसको बहुत ज़्यादा नुकसान ना हो। तो आमतौर पर पेस्टिसाइड के ज़रिए इसको कंट्रोल करना काफ़ी मुश्किल होता है क्योंकि जो पेस्टिसाइड्स हैं वो इतने ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं है इसके ऊपर, क्योंकि इनकी जो बॉडी है उसके ऊपर वैक्स की एक थिक लेयर है जो इनको प्रोटेक्ट कर रही होती है।